बेटा तुम किसी और को देखने के लिए लोगों के घरों पर टीवी देखने जाते हो अगर हिम्मत है तो कुछ ऐसा करके दिखाओ जिससे लोग तुम्हें टीवी पर देखें दोस्तो यही वह लाइन थी जिसने एक बेहधी गरीब परिवार के बच्चे को एली विजन का जाना माना चहरा बना दिया मैं बात कर रहा हूँ इंडिया टीवी के चेर्मैन और चीफ एडिटर रज़त सर्मा की जिनका शो आपकी अदालत आज कई दसकों से बहुत ही प्रशिद्ध है और इस शो में उनके प्रश्ण पूछने का अंदाज कुछ ऐसा होता है कि उनके हर सवाल का जवाब भी मिल जाए और कोई बुरा भी ना माने लेकिन दोस्तों आज इतने प्रसिद्ध हो चुके रज़त सर्मा के शरुवाती जीवन के बारे में बहुत ही कम लोग जानते होंगे जिन्होंने बेहदी गरीबी में अपना जीवन बिताया एक कमरे के छोटे से मकान में अपनी बड़ी सी फैमली के साथ उन्होंने गुजारा किया और रेलवे स्टेशन की लाइट में उन्होंने पढ़ाई करी लेकिन दोस्तों किसी ने सची कहा है कि वह सफलता ही क्या जो बिना शंगर्ज के मिल जाए जो लोग अपनी लाइफ में जितना ही स्ट्रगल करते हैं वो अपनी लाइफ में उतना ही आगे जाते हैं तो दोस्तों रजस्षर्मा का जन्म 18 फरवरी 1957 को दिल्ली में हुआ था वे अपने माता पिता, पाँच भाई और एक बहन के साथ पुरानी दिल्ली के सबजी मंडी के पास एक छोटे से मकान में रहते थे और दोस्तों से मकान ना कहा जाए तो ही अच्छा है क्योंकि दरसल वह 100 स्क्वार फिट का एक कमरा था जहां पर 9 लोग सो भी नहीं पाते थे इसलिए एक के उपर एक तक्त लगा कर सोना पड़ता था ना तो नहाने के लिए पानी मिलता और ना ही बिजली के वेवस्था इसलिए नहाने के लिए उन्हें मुनिसिपल्टी के नल पर जाना पड़ता था और रात में पढ़ाई के लिए वे स्टेशन चले जाते पर शुरुवाती पढ़ाई पास के ही एक मुनिस्पल्टी स्कूल सनातन धर्म स्कूल से करी और दोस्तों उस टाइम बहुत ही कम लोगों के पास टीवी हुआ करती थी और जाहिसी बात है कि रजत का गरीब परिवार भी टीवी अफॉर्ड नहीं कर सकता था इसलिए रजत अ उन्होंने अपने पिता को बताई तभी उनके पिता ने कहा कि बेटा तुम किसी और को देखने के लिए लोगों के घरों में टीवी देखने चाते हो लेकिन अगर हिम्मत है तो कुछ ऐसा करके दिखाओ जिससे की लोग तुम्हें टीवी पर देखे बस फिर क्या था यह ब कॉलेज में पढ़ाई की बारी आई तो उनके पास उतनी पैसे ही नहीं थे कि वे अपना फी भर सके तभी उनके सीनियर अरूंड जेटली ने उनकी हेल्प करी और रजत ने भी बच्चों को क्विशन पढ़ाना शुरू कर दिया और दोस्तों जिस अरूंड जेटली की मैं बात कर रहा हूँ वे मजूदा समय में भारत के फाइनेस मिनिस्टर हैं और कुछ इसी तरह से रजत ने स्री राम कालेज ओफ कॉमर्स से अपनी ग्रेजवेशन और पोस्ट ग्रेजवेशन कम्प्लीट करी और साथ ही वे अपने कॉलेज के दौरानी जेपी मुव्मेंट से भी जुड़े थे जिस वज़ा से एमर्जेंसी लगने के बाद उन्हें कुछ मैने तिहार जेल में भी बितानी पड़ी हाला कि कॉलेज कम्प्लीट हो जाने के बाद वे जौब की तलाश में लग गये और तभी उनकी मुलाकात हुई जर्नलिस्ट जनार्धन ठाकुरसे जि अभी रजत ने उनके लिए रिसर्च किये हुए कुछ टॉपिक को यूज करने के लिए उनसे पर्मीशन मागी और फिर उन्हें इन्फॉर्मेसंस के जरिये उन्होंने ओनलुकर के लिए अपनी पहले स्टोरी लिखी जिसके लिए उन्हें कुल तीन सो रुपे मिले और उन और कुछ इस तरह से अब धीरे धीरे रजत की लाइफ पटरी पर लोट चुकी थी लेकिन रजत के लाइफ में सबसे बड़ी टर्निंग पॉइंट 1992 में आई जब दिल्ली से मुंबई की फ्लाइट में उनके कॉलेज फ्रेंड गुल्शन गुरूवर ने उन्हें जी नेट लेकिन उन्होंने बखो भी इस काम को अंजाम बिया और फिर 14 मार्च 1993 को आपकी अदालत का पहला इपिसोड टेली कॉस्ट किया गया जिसमें लालू प्रशाद यादव गेस्ट थे और उस समय उनकी प्रसिद्धी चरम पर थी यहीं से धीरे धीरे करके यह सो इतना पॉप प्रॉपर्टीज बेज कर इंप्लॉईस को सैलरी देनी पड़ी लेकिन अपनी स्ट्राटीजी में बदलाव लाने के बाद इंडिया टीवी बहुत ही जल देश की सबसे बड़ी न्यूज चैनल में सामिल हो गई और रजशर्मा ने भी आपकी अदालत शो अपने चैनल पर कर लिया था 2015 में उन्हें भारत सरकार ने सिच्छा और साहित्य में योगदान के लिए भारत का तीसरा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान पदम विभूसर से भी सम्मानित किया तो दोस्तो मुझी उम्मीद है कि रजशर्मा की लाइफ स्टोरी जानकर आपको जरूर इंस्पि और सकसे स्टोरीज मिल जाएंगे जिसे आप आर्टिकल के रूप में पढ़ सकते हैं या फिर वीडियो देख सकते हैं और अगर आप भी हमें कोई टॉपिक सजेस्ट करना चाहते हैं जिसके ओपर मैं वीडियो बनाओं तो वह भी आप यहां से कर सकते हैं और हम आपके टॉपिक के वीडियो को आपके वट्सप नमबर पर भेजने का काम करेंगे और दोस्तो इस अप्लिकेशन को बार बार अपडेट करने की भी जरूरत नहीं है बस आप अप्लिकेशन को मोबाइल में इंस्टॉल किये रहेए और जैसे ही कोई नई वीडियो या फिर आर्टि झाल